नमस्कार, Vijay Laxmi food चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बिना ऑयल के हेल्दी mayonnaise बनाने जा रहे हैं, तो आइए चलते हैं किचन में। अब mayonnaise बनाने के लिए हमने एक जार लिया है मिक्सी का। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पनीर और इसमें डाल देंगे थोड़े से काजू। इनको हमने पहले आधा घंटा पहले भिगो कर रखा था, अब हमने पानी से निकाल लिया है और इसको भिगे हुए काजू डालेंगे इसमें। और इसमें डाल देंगे दो कलियाँ लहसुन की, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा नमक, सफ़ेद नमक डाल देंगे और थोड़ा सा डालेंगे इसमें हम दूध। जितना ज़रूरत होगा उतना हम डालेंगे, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो बाद में भी डालेंगे। और इसमें हम आधा नींबू निचोड़ कर डाल देंगे। अब मिक्सी में ग्राइंड करेंगे इसको। अब मिक्सी में हम इसको रुक रुक कर एक दो मिनट चलाएंगे। अब इसको चेक कर लेते हैं। अभी एक मिनट और चलाएंगे इसको। अब इसको चेक कर लेते हैं mayonnaise को। और ये हमारी देखिए mayonnaise बहुत अच्छी तरह से तैयार हो गई है। इसको हमने दो तीन मिनट रुक रुक कर चलाया है। अब हम इसे कटोरी में निकाल लेते हैं। ये हमारी mayonnaise बनकर तैयार हो गई है। अब हम आपको ब्रेड के पीस के ऊपर लगाकर दिखाएंगे। ये देखिए ये कितनी बढ़िया और कितनी अच्छी mayonnaise बनी है। और इसको ब्रेड पीस के ऊपर लगाएंगे। और इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा ओरिगेनो। और इसके ऊपर थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल देंगे। और इसी तरह हमने इस ब्रेड पीस पर mayonnaise लगा दी है। आप भी अपने बच्चों को बिना ऑयल के इसी तरह आप mayonnaise घर में बना सकते हैं। और ये ऑयल फ्री है, आप इसको दो तीन दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में, इससे ज़्यादा ना रखें। और आप ताज़ी ही बनाएं इसको जब आपने खानी हो। और इस तरह से हमारी ये mayonnaise तैयार हो गई है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ में बेल का बटन दबा दीजिए। धन्यवाद।